हेलो गाइस विलकम बेक टो अनदर व्लॉक तो आज इंजार रिखे में एक टेश्ट कराना था तो मैं और रूशान हम दोनों जाएंगे वहाँ पे चली आगे वीडियो में देखते हैं तो हमारे घर से पेट्रोल पंप जाने में पांच मिनट का समय लगता है उतने में हम पहुच जाते हैं तो रूशान यहाँ पे आ चुका है पेट्रोल डलाएंगे और फिर हम उस जगह जाने के तयार हैं तो पेट्रोल ले चुके हैं और उसको पैसे देके हम चल देंगे अपनी रास्ते की तरफ तो आप भी बाईक चला रहा है रोशान और हम वही पे जा रहे हैं जहां में ब्लड तिस्ट होएстро करना था तो वही पे जा रहे हैं आराम दाë चला भाई आराम से अलो आराम से जोग जाने मिनटे एग इस ज्जग जाने के लिए जहां में जाना है कि अभी भी गाइस ठूप निकली हुई है लेकिन ठंडी अलकी लग रही है अन्द भाव स्वाव भी छेल सेंद्डी का अँड़ी है आगे शेलो आगे से इधर से गुमाल वू इधर जो शाही है इधर ही से इधरी से आराम से तुम चलाओ सही है सीधे चलो सीधे एकदम मैं इसी लिए कह रहा हूँ कि आराम से चलाओ क्योंकि कभी-कभी बहुत तेज चला देता है गाड़ी रोड है ना इसी वज़े से ये है मोग की इंडियन गैस एजनसी और ये जो अब जगह देख रहे हैं ये है मोग की सबजी मंडी बहुत सारी सबजी यहां पे आती हैं तो अलग-अलग प्राइस के साब से लोग लेके जाते हैं बेचने के लिए तो ये रही वो जगह जहां पे हमें काम था और मैंने अपना बलड दे दिया टेस्ट के लिए तो दोस्तों रिपोर्ट अभी एक घंटे के बाद मिलेगी तो अभी एक घंटे के बाद मिलेगी तो मैंने कहा चलो कुछ खा लो उसके बाद चलते हैं और ये देखे यहां पे वाख तो इधर ही पुल है हम दोरों वही पे जा रहे हैं ये है हमारी तरफ की नदी और उधर जो आप देख रहे हैं उस पे जो है ट्रेंज आती है बहुत स्पीड में होती है तो अब हम उस वाले पे चलते हैं देखा जाए उधर क्या कंडिशन है आईए आपको एक चीज दिखाता हूं थोला सा ये देखिए आप तो देख रहे हैं आप लोग इसकी कंडिशन क्या है पहले हम जब छोटे थे तो इस पे जाते थे मुझे तो लग रहे है भी इस पे जाना खत्रे से खाली नहीं है पूरा टूटा हुआ है दोस्तों ये जो चीज आप देख रहे हैं ये इसलिए बनाय जाता है ताके आप जो इस पर जा रहे हों और अचानक से ट्रेन आ जाए तो उस कंडिशन में आप क्या करें तो उस कंडिशन में आप जो इधर ही आके अपना बैठ सकते हैं, खड़े हो सकते हैं उतनी वाप अपे इस पेस होता है तो वहाँ पे आप बिल्कुल सेफ रहेंगे इसलिए बना जाता है उसको आजाओ आजाओ ये वाला पहले वाले से सही है इसलिए मैं और रुशान दोनों इस पे गए थे आजाओ वाँ से धूप लग रही बहुत तेज आजाओ आजाओ बाइक हमें रोड पे छोड़के जानी पड़ी थी उस जगह जाने के लिए क्योंकि बहुत ज़्यादा वापे न ढलान है तो अब बाइक हम लेके नहीं जा सकते थे तो ये रही हमारी बाइक चलो भाई अब तो एक घंटा दोस्तों हो चुका है हमारी रिपोर्ट तयार हो गई होगी तो हमें उसे लेने जाना होगा एक घंटा हो चुका है और हमने जो टेस्ट करा था उसकी रिपोर्ट हमें मिल गई आरांग से चलाओ ठीक ना तो गाइस हम लोगों ने रिपोर्ट वगर ले ली अब हम जा रहें घर की तरफ मिलेंगे एक दोसरे व्लॉग में टेक केर